हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि बेबी बॉय सिम्टम कौन कौन से होते हैं, क्योंकि जिन महिलाओं के पास जो माँ बन चुकी हैं उनके पास बेटियां हैं तो वो बहुत ज़्यादा उत्साहित होती हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती हैं होने वाले बेबी को लेकर, क्योंकि हर एक इंसान यही चाहता है कि उनकी बेटी है तो बेटा हो जाए और बेटा है ऑलरेडी तो बेटी हो जाए। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ ऐसे लक्षण बताने वाली हूँ जो बहुत ज़्यादा सही माने जाते हैं। तो कौन से हैं वो लक्षण इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा, पर आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपको एक इम्पॉर्टेंट सूचना मैं ज़रूर देना चाहती हूँ। देखिए, वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ आपको सही जानकारी देना है, आपके डाउट को क्लियर करना है, ठीक है। वीडियो बनाने का मतलब जेंडर सिलेक्शन को बढ़ावा देना हमारा उद्देश्य या फिर इस वीडियो का उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है। तो इस वीडियो को आप गलत तरीके से ना देखें और इस वीडियो को सीरियसली बिल्कुल भी ना लें, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। तो चलिए गाइस, जानते हैं पहले सिम्टम के बारे में। गाइस, काफ़ी महिलाओं के साथ क्या होता है कि प्रेगनेंसी के टाइम पर बहुत ज़्यादा ईचिंग प्रॉब्लम होने लगती है, बहुत ज़्यादा खुजली की समस्या होने लगती है। माना जाता है कि प्रेगनेंसी में अगर आपको बहुत ज़्यादा ईचिंग मतलब खुजली की समस्या हो रही है, जैसे कि काफ़ी महिलाओं को पेट पर खुजली की समस्या होती है और वो बहुत ज़्यादा परेशान भी हो जाती हैं। माना जाता है कि प्रेगनेंसी में अगर खुजली की समस्या होती है तो ऐसे में बेबी बॉय होने के संकेत होते हैं। अगर आपको खुजली की समस्या नहीं होती है, कम रहती है, तो ऐसे में बेबी गर्ल होने के संकेत होते हैं। अब आपके डाउट को क्लियर करना हमारा उद्देश्य है, आपको सही जानकारी देना हमारा उद्देश्य है, इसलिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। सबसे पहले ये जानते हैं कि खुजली आखिर क्यों होती है। क्या खुजली से 100% आप पता लगा सकती हैं कि लड़का ही होगा या लड़की ही होगी? चलिए आपको समझना है, ध्यान से समझिएगा। देखिए, दरअसल प्रेगनेंसी के तीसरी तिमाही में खुजली की समस्या पेट पर ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि उस टाइम पे आपके बेबी का विकास बहुत तेज़ी से होता है, तो पेट का आकार बहुत तेज़ी से बढ़ता है और पेट का आकार बढ़ने की वजह से उसमें बहुत ज़्यादा खिंचाव आने लगता है, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है, जिसकी वजह से आपको खुजली होने लगती है, जो कि बहुत ही नॉर्मल सी बात है। लेकिन खुजली से दोस्तों आप 100% पता ये नहीं लगा सकते कि होने वाला जो बच्चा है वो लड़का ही होगा या लड़की होगी, क्योंकि ये आपके पेट बढ़ने की वजह से समस्या होती है, ठीक है, ना कि लड़का और लड़की से इसका कोई कनेक्शन नहीं होता है। अगर आपको खुजली की समस्या बहुत ज़्यादा प्रेगनेंसी में होती है तो आपको एक काम करना है, मान लीजिए अगर आपको पेट पर खुजली बहुत ज़्यादा होती है तो आप बॉडी लोशन का यूज़ कर सकती हैं, या फिर जैतून तेल भी लगा सकती हैं, कोकोनट ऑयल लगा सकती हैं, या फिर एलोवेरा जेल लगा सकती हैं। वहाँ पर नमी रहेगी तो आपको खुजली कम होगी। आप कॉटन के कपड़े से सहला सकती हैं, लेकिन आपको नाखूनों से खुजलाना बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप नाखूनों से खुजलाएंगी तो इन्फेक्शन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो गाइस, मैं आपको इतना ही बताना चाहती हूँ कि लड़का और लड़की होने का कोई भी लक्षण 100% वर्क नहीं करता है। सिर्फ आप भगवान पे भरोसा रखिए ना, हर आपकी मनोकामना पूरी होगी। लेकिन आपको लड़का और लड़की होने के लक्षणों पे विश्वास नहीं करना है। मैं बस आपको इतनी सलाह देती हूँ, क्योंकि ये लक्षण काफ़ी बार गलत भी निकले हैं और निकलते भी हैं, ठीक है, और हम आपको गलत जानकारी नहीं देना चाहते हैं बस। तो अगर हमारी बातों से आप लोग सहमत हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.